महाराष्ट्र में चुनाव आयोग के फैसले के बाद सियासत गर्मा गई। उद्धव ठाकरे ने रविवार को कहा कि कल मैंने उन चोरों को रास्ते पर आकर चुनौती दी है कि हिम्मत है तो इलेक्शन लड़ो और जीतो। मैंने हिंदुत्व तो नहीं छोड़ा है, सिर्फ बीजेपी छोड़ा है। इस दौरान उद्धव ने कहा कि मैं कांग्रेस की तरफ नहीं गया, बल्कि मुझे BJP ने धकेला था, क्योंकि BJP ने गठबंधन तोड़ा था, मैंने नहीं। मैं तब भी हिंदू था और आज भी हिंदू। उद्धव ठाकरे ने रविवार को कहा कि बहुत दिनों बाद हिंदी भाषा की प्रैक्टिस बढ़ा रहा हूं, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि इलेक्शन कमीशन ऐसा निर्णय लेगा। मेरा धनुष बाण चुरा लिया है, लेकिन अब प्रभु श्री राम हमारे साथ है। उद्धव ठाकरे ने कहा कि पहले सभी घर आते थे, लेकिन बीते कुछ समय से घर आने वाले लोगों की संख्या कम हो गई है। काशी और महाराष्ट्र का रिश्ता बेहद पुराना है। हमें उम्मीद नहीं था कि फैसला इतनी जल्दी होगा। उन्होंने हमारा धनुष बाण छीन लिया है, लेकिन अब राम हमारे साथ है। उद्धव ने कहा कि कल मैंने उन्हें ललकारा है कि आप धनुष लेकर सामने आओ और मैं अपनी मशाल लेकर आपके सामने आऊंगा। मैंने भाजपा को छोड़ा, हिंदुत्व को नहीं, क्योंकि उनका हिंदुत्व मुझे स्वीकार नहीं। मेरे पिता और मेरे लिए हिंदुत्व मतलब देश प्रेम है। मैं जनता से पूछता हूं कि मैंने क्या गलती की है। उद्धव ने कहा कि आज जो हिंदुत्व की बात कर रहे हैं वो दंगों के वक्त कहाँ थे, अब छप्पन इंच का सीना दिखा रहे हैं, लेकिन तब तो आपके पसीने छूट रहे थे। साथ ही कहा कि मैंने अलायंस नहीं तोड़ा, बल्कि बीजेपी ने मुझे मजबूर किया। बीजेपी ने मुझे महाविकास आघाड़ी गठबंधन के साथ जाने के लिए धकेला था। इस दौरान उद्धव के नाम के लिए बिना अमित शाह पर निशाना साधते हुए कहा कि कल पुणे में कोई आया था, पूछा कैसा चल रहा है सब। इस पर उन्हें जवाब मिला कि इलेक्शन कमीशन ने हमारे पक्ष में फैसला लिया है। उनका मानना है कि उनकी पार्टी में रहने वाले ही हिंदुत्व हैं।
आप देख रहे हैं Saksham News India, सबसे पहले सबसे तेज।